नमस्कार दोस्तों मैं उमेश शर्मा चार्ट NLC चैनल पर आपका हड़ देख स्वागत करता हूँ आज की वीडियों बताएंगे कि कैसे आप Consolidate Market में काम कर सकते हैं किस तरीके के Trade Up बना सकते हैं Consolidation Market में क्या आपको Market Avoid करनी चाहिए या कुछ खास तरीकी की Strategy का यूज करना चाहिए वो मैं आज की वीडियो में बताने माला हूँ इस वीडियो का बनाने का मकसद मेरा यह है क्योंकि अभी देखेंगे तो Market आज पूरे दिन Consolidate था कल भी कुछ खास moment Market में देखने को नहीं मिली तो Consolidation Market में काफी लोग के Message आते हैं कि भी यह अभी फिलाल Market Consolidate है तो हमें किस तरीके का Trade बनाना चाहिए और कैसी Study का यूज करना चाहिए अब हम बोलते हैं कि भी आप Pattern के Accordingly काम करो Pattern बनाए कि उसके Accordingly काम आप Trade बना सकते हैं अब आपने Pattern के Accordingly टेड बनाया चाहिए आपने वन अबरली पे बनाया चाहिए फोर अबरली या डेली पे बनाया चाहिए शॉट टाइम फ्रेम में बनाया या बड़े टाइम फ्रेम में आपने काम करा बट जब मार्केट में मूवन नहीं होती और आप Option करते हैं तो वहां से आपको बड़ा नुकसान मार्केट में देखने को मिल जाता है आपने कई बार ऐसा देखा होगा हा तो क्या हमें उस वक्त पर एक चीज और है को बताना चाहता हूं कि कि आपने कोई ट्रेड मना या जब आप अपको पता नहीं था कि मार्केट कंसॉल्डेट होगी दो चीज़े हो सकते, या तो SL कटेगा या target कटेगा, यहां प्या बीच में फस गए, तो बीच में फस ने से क्या होगा, कि example के तोर पे आपने, आपको लगा market तेज है, अब आपने market देखा तेज है तो market आपने कोई trade मना लिया, 140 के उपर market लगा, आपको और आपको लग रह और 141, 141, 139 तक वो घुमता रहा, आगर मालो कि अगर आपका SL में ट्रिगर्ट हो जाता और अपने option बाइंग कर रहा है तो आप loss लेके वहां से exit हो सकते थे, target आता तो profit लेके exit हो सकते थे, बट यहां पे क्या हुआ, ना profit आया ना आपका stop loss कटा और बीच में घुमता रहा, और वहां पे आपको आपका theta decay होता रहा, premium का loss आपको होता रहा, और जब तक experience नियर रही, तो वहां पे आपका पूरा BOOE value जे थी, वो 0 हो गई, ऐसा देखने को मिलता है, बट जब आपने trade बनाया था, तब आपको नहीं बता था कि आगे market क्या होने वाला है, तो इसका को चीजों का ध्यार रखना है, वो मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूँ, तो ये वीडियो काफी special है, शूर से लेकर आकर तक जोड देखेगा, चैनल को subscribe नहीं करें, चैनल को subscribe करेंगा, क्योंकि हमारी वीडियो होती है, जो market में हो रहा होता है, उसके accordingly हम वीडियो मना बनाते हैं, यह नहीं कि कल कुछ हुआ तो हम उसकी वीडियो आज बना रहे हैं, जो आज हुआ है, उसकी वीडियो मनाते हैं, तो इससे आपको पता रहता है कि जैसे आप market में, live market में भी updated रहते हैं, तो अब जैसे कुछ stocks हैं, जिसके बारे में चर्चा करना चाओंगा, हा पहला जो stock है, जिसके बारे में चर्चा करना चाओंगा, वो है विप्रो, क्योंकि विप्रो में भी ऐसा कुछ देखने को मिला है, अब विप्रो है, विप्रो में आपके trade मनाया, अब example के तौर पे हम देखते हैं इसे 4 अवरली चार्ट पे, अब 4 अवरली चार्ट पे मैं यहाँ पे trade मनाया, अब आपने trade मनाया, यह आपका SL था, और यहाँ पे आपका क्या target है, अब देखें क्या ना SL कटा, ना target आया, अभी यह क्या है, बीच में ही चल रहा है, अब समझें मेरी बाग को, SL भी नहीं कटा, गर उस दिन आपका SL भी कट जाता, तो at least क्या होता कि चोटा बोटा loss लेके हम निकल जाते, बाट एसल भी निकटा, इसने, target भी नहीं आया, तो यह क्या है, यह area, अगर यह घुमता रहेगा, और अभी expiry है, तो उसमें क्या हो सकती है, आपकी value 0 हो सकती है, जो आजकल काफी लोगों के साथ हुआ है, बट देखें क्या होता है, कि हम सिब यह बता सकते हैं, आपको कि आप यह stock buy कर सकते हैं, यह target है, हम यह नहीं बता सकते हैं, कि यह target कितने दिन में आएगा, क्योंकि हम कई बर बता चुके हैं, कोई भी technical analysis, कोई भी analysis, यह नहीं बताती कि आपका target कितने दिन में आएगा, या फिर कितने time में आएगा, तो ये कोई नी बता सकता, अब ये चीज़े होती है, अब आप क्या करते हैं, ऑप्शन माइं करेंगे, तो ये चीज़े आपको ज़्यादा तर फेस करनी पड़ेंगी, तो काफी लोगे मैसे टाते हैं, मेरिया तो थीटा ठीके हो गया, तो उसमें हम भी कुछी नहीं कर सकते हैं, देखे क्या होता है न, एक्जामपल के तौर पे, आप ने देखा भार कि भार बारिश होड़ी है, और आप च्छाता लेके निकल पड़ें, अब आपने बोला कि भ च्छाता लेके भार जाना है, क्योंकि मौसम बारिश जैसा हो रहा है, तब आपका वो डिसीजन उस टाइम के अकॉर्डिंग ली सही था, पट आगे मौसम चेंज हो गया, तो च्छाता आपके लिए भोज बन गया, तो ऐसा आपके साथ हुआ होगा, यह हमारे साथ भी हु आप में situation change हो गई, चाहे आपका SL कट गया, तो वहाँ पर कोसने की बात नहीं है, कोसने की जूरत नहीं है, तो वहाँ पर आपका decision सही था, ठीक है, decision wrong होगी, situation change होगी, बट जब next time आपको की pattern मिलेगा, तो उसके recording आप काम कर सकते हैं, तो यहीं पर ही ऐसा कुछ देखने को मिला है, तो अब इसको मछोड़ देते हैं, अब strategy पर आता है कि strategy का क्या use कर सकते हैं, देखे, अगर आपको पहले से दिखाई दे रहा है, कि कोई market है, बहुत दिन से consolidate हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें आप strangle बेज सकते हैं, उपर की call बेज सकते हैं, और नीचे जो भी premium आपने receive किया है, वो धीरे-धीरे क्या होगा, वो zero होगा, तो call की तरफ से और put की तरफ से आपको benefit हो सकता है, बट जो वो benefit होगा, वो limited होता है, हाला कि इसमें भी नुक्सान के chances होते हैं, 100% strategy कोई नहीं होती, बट उसको भी आप hedge कर सकते हैं, तो ये एक तरीका है consolidation market में trade बनाने का, बट एक चीज है, वो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आज consolidate है market, बट कल consolidate रहेगा, क्या उसी range में रहेगा, ये आपको कोई नहीं बता सकता, तो देखे क्या होता है न, कि आपने कोई trade बनाया, उस trade क्या accordingly, आपको put खरीदनी चाहिए, call put खरीदना call writing करनी चाहिए, future में काम करना चाहिए, या फिर equity में काम करना चाहिए, वो decision actual में आपका होना चाहिए, वो हम नहीं पता सकते आपको कि यहाँ पे आप equity खरीदो, यहाँ पे आप option buy करो, नई इस जगह आप call writing करो, या यहाँ पे आप future में काम कर सकते हो, यह आपको decide करना ह है वो डिसाइट करेगा आपका मार्जन कि आपका मार्जन आपको कर रहे हैं कि वहां पे आप ट्रेड बनाएं तो इसको आपको एक्ट्र में देखना पड़ेगा अब दूसरी चीज आपको बताना चाहता हूं कि कुछ स्टॉक्स हैं जो काफ भी ज्यादा कंसॉलिडेट हो रहे हैं और कुछ गडबड मुझे लग रही है चार्ट पर उसके बार में डिसकुस करना चाहूंगा यह एक तरीकी की स्टैटीजी भी है इसका भी आप आप देख सकते हैं आपको शाद याद होगा कि एवर हमने निफ् देखने को मिल सकती है तो कुछ तरीके के हमें पैटर्स दिखाई दिये थे उस पैटर्स की हम बात करेंगे यहां पर देख रहे हैं दोस्तों यह एरिया था यहां पर मार्केट गया था और हमने आपको बढ़ा था कि हां से मार्केट में गिरावाट आईगी याद आपको यह हमने आपको बढ़ा था 14 जनुवरी के आसपर सों वहां से मार्केट में गिरावाट आई थी और हमने आपको छोटा सैसल देखने को अभी दिखाई दे रहा है तो कुछ चार्ट से मैं आपको दिखाना चाहूंगा और जैसे टेकनिकल अना जाता है होरहा है कि एशस बर दिखाते इस का चार्ट दिखाते हैं कुछ मुझे दिखाई दिया है और उसकी बात करेंगे तो अगर देखेंगे तो रड़ाइस में वे कुछ ऐसा ही दिखाई दे रहा है market के लगाता उपर की तरफ जा रहा है और यह जो area है यह कौन सा है? consolidation phase है consolidation phase अब आप यह दोन लागी consolidation तो ऐसा होता है ऐसा नहीं होता देखे क्या होता है consolidation phase uptrend में भी हो सकता है downtrend में भी हो सकता है और consolidate होगा sideways में तो वो ठीक है अब देखने हैं कि reliance में लगातार क्या है एक TG आपको दिखाई दी रही है बट वो TG जो है दोस्तों वो कहना चाहूँगा low volume के साथ है वो TG क्या है low volume के साथ है अब आप बोलें कि बैसा low volume के साथ है ऐसे कैसे बता चलेगा कि यहां पर बुलिश केंडल बन रही है यहां भी बुलिश है और बुलिश केंडल है यह भी बुलिश है यह भी बुलिश है यह भी बुलिश है यह क्या मजाख हो रहे है आपको खेहना चाहूँगा एक बुलिश आती है फिर consolidate होता है टेलीग्रम चैनल पे और 300 पॉइंट का ऐसा दिया था बोला था 15-500 आएगा यहां से तो काफी लोग हसर रहे थे उस वक्त पे यह ऐसा थोड़ना आप सकता है कैसे बोल दिया आपने वह जब 15-700 आया तो वही लोग कह रहे थे कि हवाग भी क्या जब्रस टार्गेट था जो एक गिरावट का संकीत दे रहे है हाला कि छोटे-छोटे बीरी शेराइबी पैटर्न यहां पे दिखाई दिये थे पहले एक चीज और मैं आपको कहाना चाहूंगा इसके उपर वैसे वेक सीरीज बनाने वाला हूं और उसमें मैं कुछ चीजे हैं जो डिसकस करना कि जब भी मार्केट अब ट्रेंड में चलता है तो चोटे-चोटे पैटर्स दिखाई देते हैं और उसके एसल भी ट्रिगर होते हैं वह चोटे-चोटे-चोटे एसल होते हैं बड़ तो गिरता है बहुत तीजी से गिरता है अब देखेंगे तो यहां पर नेगिडिव डि को यहां आपको समझ में आने बला है पहले मैं उसका मन्थली चार्ट दिखा देखा देखेंगे तो ITC में पैटर्न मनावा शूटिंग सार्ट पैटर्न उसके एपडिंग इसमें सेलिंग थी और वहां से 207 का भी लो बना था पट आज के टाइम पे अगर मैं इटीजी की से बात कर दो मंथली चार्ट में इसका जो है एक जेक्ली में बता हूं वो 265 का है तो यहां पे 265 का एसल है ITC में और 254 का करेंट मार्किट प्राइज है और इसका टार्केट बनता है दोस्तों बनता 170 का अब यह मंधिली चार्ट के इसाफ्ट से हमने एक और जनरेट कर ली ठीक है, ठीक है, 254 चला गया, जब Nifty भी 17,000, 900 के नीचे sell बनता था ना, तो वहां से भी 18,300 रोपे चला गया था हिवा, तो वहां से भी 20,000 का target Nifty में आ रहा था, वहां से आया 1500, 700, तो खेर, अब ITC की बात करेंगे, जो भी इदियों उसको भूल जाते हैं, तो भी या, ITC मे भी pattern मनावे 265 का SL है, इसमें 254 का current market price है, और अगर मैं बात करूँ, तो यहां पे target जो है, वो 170 का लग रहा है, यह फिलाल क्या है, यह एक मंतिली चार्ट है, अब बात करते हैं दोस्तों, अबरली चार्ट की, और अबरली चार्ट में आपको यहां पे दिखा देता हूँ, कि अभी ITC किस तरीके से react कर रहा है, तो मैंने ना इस area को थोड़ा सा zoom कर दिया है, तो देखेंगे, ITC इस तरीके से काम कर रहा है, बिल्कुल uptrend में, अब ITC में दोस्तों एक pattern मन चुका है, जिसको बोलते है double top pattern, कहना चाहूँँगा दोस्तों, आज का दिन फिर से note कर ले अब यहां पर देखेंगे, तो निफ्टी में, यहां सोरी, ITC में pattern मना है, जिसको बोलते है, double top, DT pattern, negative divergence, और कहना चाहूँगा, hanging man देखने को मिला है, और साथ साथ कहना चाहूँगा, यहां पर आगर आप देखेंगे, तो trend 9 का almost support भी इसने ले लिया है, अब यहां सा ITC साथे दीन से चले आएगा, दो साल में double हो जाएगा, हर जगा से अच्छी news है, मेरा चार्ट कहरा है, यहां से बेचो, मेरा चार्ट जो बोलेगा, मैं वही करूँगा, SL लगा के, तो मुझे लग रहा है कि यहां पर ITC को अब बेच सकते हैं, कहना चाहूँगा, हमारा चैन ररने के लिए किसी को ढूलते हैं, खैर, यह क्या है, यंट एक अप्रेंड लाइन है, आप्र लाइन के नीचे चल रहा है, और हैंगिं बेंग पाटरन है, यह थे हीचिछ बेचर लगा है जगा से बोलेगा, दूस्तो कि ये जो prediction मैंने करी है ये से ऐसा नहीं है कि एक ही chart देखा है इसमें मैंने time frame के combination को भी use करा है मैंने monthly chart भी देखा है और hourly chart भी देखा है तो मुझे लग रहा है कि ITC में कुछ बड़ी गड़बर देखने को मिल सकती है इसके इलावा भी अगर मैं देखूं तो मैं आपको Tata Steel का chart दिखा देता हूँ और अभी strategy के बारे भी बात करूँगा दोस्तों अभी strategy भी आई की कौन सी strategy का use कर सकते है तो Tata Steel का भी अगर हम chart देखेंगे और 4 hourly का chart देखते है तो यहाँ पर भी देखेंगे दोस्तों कि यहाँ पर hanging man pattern मना हुआ है तो इसके एसाब से भी लग रहा है कि market थोड़ा नीचे जा सकते है इसको अब radar में डख सकते है अगर मैं reliance का chart दिखा हूँ आपको या फिर मैं अभी फिलाल ITC का chart दिखा हूँ तो strategy कौन सी use कर सकते हैं उसके बारे में पहले में discuss कर लेता हूँ तो इधर हम देखेंगे कि आपको जब भी कोई market consolidate देखे तो वहाँ पे आपको ढूणना है double top pattern जो निया कि वह candlestick pattern मनें और दूसरा use करना है आपको किसका trend line का ठीक है बट उसके लिए आपको basic technical analysis आना चाहिए अगर वो इसके नीचे काम कराता है और यहां पर आपको चेक करने है negative divergence उसके accordingly आप कर सकते हैं अपनी position क्या कर सकते हैं short में बना सकते हैं तो देखो मैं यह नहीं कहा रहा कि short में बनाना है ऐसे अगर market मालो नीचे की तरफ चल रहा है consolidate हो रहा है और यहां पर positive divergence दिखाई देते हैं आपको यह नीचे double bottom दिखता है तो वहां पर भी position आप क्या कर सकते हैं buy में बना सकते हैं ऐसा कहीं बार देखने को मिलता है तो फिलाल जो strategy है वो है trend line की double top यूज़ करो अब बात करेंगे दोस्तों इसके इलावा अगला stock जो है वह है टेक महिंदर stocks बहुत सारे हैं तो टेक महिंदर भी अगर मैं बात करूंगा तो टेक महिंदर भी पैटर मना है जिसको बोलते है बेरी शेंगल फिंग इसको भी कल की लिए अपनी डडार में रखना इसमें भी एक मंदी आपको देखने को मिल सकती है तो consolidation phase में कैसे काम करना है जैसे reliance आपको बताया निफ्टिक आपको example दिया साथ साथ ITC का चार्ट दिखा है इसके लावा बहुत सारे चार्ट है जो अभी चिला चिला के कह रहे हैं कि उनमें विक्वाली बनती है पर सबके बारे बताऊँगा तो वीडियो काफी बड़ी हो जाएगी तो जो चीजे मैं आज की वीडियो में बताई है उसको समझ के आप next time जब ऐसा pattern मने तो trade कर सकते हैं और बाकी ITC reliance में अपनी नजर बना के रखेगा SL दे रहा हूँ अगर SL कट गया तो blame मत करना SL कटते हैं market में कोई 100% नहीं हो था पर फिलाल market जो कह रहा है उसके accordingly में आपको बता रहा हूँ और last time जो reliance में बोला था वैसा ही दोस्तो अभी ITC में जो last time ने निफ्टी में prediction करी थी वोई prediction अब हम ITC में उसी तरीकी की prediction कर रह हैं और एक अच्छी accuracy generate पना चाते है market में तो chart analysis हमरी website chartanalysis.co.in वहाँ पर जाके visit करिए link नीचे description में मिल जाएगा इसमें आपको 7,999 रुपे का technical analysis का course मिल जाएगा जिसमें candistic chart pattern indicator, dow theory, alert wave theory, time frame का combination, demand supply psychology सिखाय जाता है साथ सा कहरा चाहूंगा दोस्तो 28 videos है 10 hours का course है वीडियो को download कर सकते है PDF फाइल आपको मिलेगी इसमें personal telegram channel हमारा एक personal telegram channel है वो आपको मिलेगा personal telegram channel दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं personal telegram channel में क्या होता है वो मैं आपको पहले बताता हूं इसमें हम ज़्यादा से recommend कर आता आज जैसे 413 और पे 407 और लो बन गया तो इसकी detail आपको किसमें मिलेगी हमारे private telegram channel पे हमारा public channel भी है दोस्तों ITC है वो recommend कर रहा था काफी सारे stocks है जो recommend करें तो काफी सारे messages इसमें हम करते हैं तो basically क्या है हमारा जो private telegram channel है ये ये basically क्या है ये एक तरीके से organic scanner है त तो private telegram channel हम सी courts के students को provide करते हैं जादा स्यादा messages करते हैं जिसमें दोस्तों आप trade बनाके अपनी learning के साथ सा earning कर सकते हैं तो जो हमारे courts के student है वो already इसमें इसका benefit उठा रहे हैं दूसरा दोस्तों क्या हमारा public channel है जिसमें हम messages करते हैं जैसे विदानता आज हमने 413 और पे 75 पै दोस्तों यह भी पूरी तरीके से consolidate है exactly मैं आपको दिखा देता हूँ यह भी पूरी तरीके से consolidate है triple top pattern मना है negative divergence है जो लग रहा है कि इसमें भी बड़ी विखवाली देखने को मिल सकती है तो public channel का link आपको नीचे description में मिल जाएगा महां से जाके आप search कर सकते हैं और public channel तो free ह दोस्तों उसका आप use करिए उसको आप आप देखें daily basis पर कितने उसमें messages आते हैं और कैसे दोस्तों technical analysis भी हम उसमें सिखाते हैं basically हम चार्ट भेशते हैं तो चार्ट के according आप trade बना सकते हैं सासे दोस्तों कहना चाऊंगा यह जो basically जो course है यह काम करेगा दोस्तों trade बनाने मे में कब खरीदना है कब बेचना है क्या target होना चाहिए क्या stop loss होना चाहिए वह आपको पता चल जाएगा 70% से 80% की आपकी accuracy इस course के थ्रू मिल जाएगी तो बाकी दोस्तों कहना चाहूंगा कि हमारा option का भी course है option भी आप ले सकते हैं option में कहना चाहूंगा 59 वीडियोस है 15 hours का course है और इसमें option chain option की option की strategies pay off सिखाया जाता है साथ सच है तो आप हमारा technical analysis plus option का course भी ले सकते हैं जो 16,999 रुपे का आपको मिल जाएगा तो दोस्तों यह जो courses है काफी beneficial है अगर आप मार्केट में training कर रहे हैं मार्केट में नए है तो यह course अब जूरूर करिए और मैंने आपको बताया कि consultation phase में कैसे काम करें ITC Reliance के बारे में बताया और proper example के साथ आपको बताया है कोंसे कोंसे pattern दिखाई दे रहे कैसे आपको trade बनाना है वो सारी चीजें मैंने आपको बता ही तो आशा करूँगा आज के वीडियो पसंद आए होगी वीडियो पसंद आती ह तो like करे, share करे, channel को subscribe करे, आज के लिए बस इतने ही दोस्तों धन्यवाद